हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है reet designs में। तो आज मैं आपको दिखाऊंगी कुर्ती के Slits पे हम बिना डोरी के Piping कैसे लगा सकते हैं, यानी कि कुर्ती के Chaak पे। तो बहुत ही आसान तरीके से ये मैं आपको बताऊंगी Piping लगाना, तो आप ये मेरी Video एंड तक देखें। तो ये मेरी कुर्ती की घेरे वाली साइड है और ये इसके Slits वाला मार्जिन जो हम एक्स्ट्रा लेते हैं, ये मैंने इसको मार्क कर लिया है Slits वाली साइड को। ये देखिए, मैंने लगभग डेढ़ इंच का एक्स्ट्रा मार्जिन लिया है। ये ऊपर वाली साइड आ गई। तो Piping लगाने के लिए ये मैंने एक इंच चौड़ा फैब्रिक कट किया है और इसको ऐसे डबल फोल्ड करके मैंने इसको प्रेस के साथ अच्छे से बिठा लिया है। तो ये देखिए, ये एक इंच चौड़ा फैब्रिक है Piping के लिए। और लंबा आपने अपनी Slits की जितनी भी लेंथ है उतना लंबा आप इसको कट कर लीजिए। तो ये कुर्ती की सीधी साइड है और अब हम नीचे से लगाना Piping शुरू करेंगे। ये वाली पट्टी को हम इस तरीके से अपनी मार्किंग के ऊपर रखेंगे और जितनी भी चौड़ी आप Piping दिखाना चाहते हो उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पे सिलाई लगा दें। तो मैं यहाँ पे एक एक पैर की सिलाई लगाऊंगी, पैर पैर हमें Piping दिखाई दे देगी। तो ऐसे हमने ऊपर तक सिलाई लगानी है। एक इंच हम ऊपर तक ही लगाएंगे ताकि ये हमारी जो Piping है वो निकले ना, इस तरीके से रखते हुए। तो ये देखिए, हमने एक इंच ऊपर तक सिलाई लगा ली है और बाकी की पट्टी को हम यहाँ से कट कर देंगे। और अब हम नीचे से ये वाले मार्जिन को इस तरीके से फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर ये सिलाई को दबाते हुए हमें जितनी भी Piping आपको दिखानी है उतनी Piping दिखाते हुए इसके किनारे किनारे सिलाई लगा दें। और अब ये ऊपर वाली साइड आ गई है, इसको भी यहाँ से ऐसे फोल्ड करके यहाँ तक ही हम सिलाई लगा देंगे। तो ये देखिए, नीचे से ऊपर तक हमने सारी सिलाई लगा ली है यहाँ तक। तो ये Piping हमारी ऐसे आ जाएगी और पीछे से भी देखिए कितनी अच्छी फिनिशिंग आई है, Piping हमारी गुम हो गई है। तो जैसे मैंने आपको बताया था कि ये कुर्ती की सीधी साइड है और अब हम इसको ऐसे पीछे की तरफ फोल्ड कर देंगे और यहाँ पे एक रफ स्टिच कर देंगे पीछे से तुरपाई के लिए।
तो ये देखिए, एक तरफ हमारी ये Piping स्टिच हो चुकी है और अब हम अपने दूसरे Slits पे भी ऐसे ही Piping लगा लेंगे। तो अभी मैं आपको दोनों Slits पे Piping लगा के दिखाती हूँ।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी ये पूरी कुर्ती के Slits रेडी हो गए हैं और देखिए कितनी अच्छी फिनिशिंग आई है Piping के साथ। ये देखिए, और मैंने इसको पीछे से तुरपाई करके रेडी कर दिया है।
तो अगर आपको मेरा ये Piping lagane ka tareeka और मेरी ये Video अच्छी लगी हो तो इसको Like और शेयर ज़रूर कीजिए, चैनल को Subscribe ज़रूर कीजिए। तो चलिए नेक्स्ट किसी और Video के साथ मिलते हैं। Till then bye bye.